ओम शांति। चौदह अक्टूबर। आज बाबा शुरू कर रहे हैं एक विशेष बात से। तुम सभी संगम युग पर ही आत्माभिमानी बनते हो। स्वयं मैं आकर, यानी भगवान आकर आत्माओं को आत्माभिमानी बनना सिखाते हैं। ये बात संसार में किसी ने नहीं सिखाई, ऋषि मुनि सन्यासियों ने किसी ने नहीं सिखाई। मैं आया हूं तुम्हें पढ़ाने के लिए, तुम्हें सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान दे रहा हूं और आत्माभिमानी बना रहा हूं। सतयुग में जब तुम चले जाओगे इस ज्ञान और योग के द्वारा, तो वहां दुख का नाम निशान नहीं होगा, सुख ही सुख होगा। वहां कोई नहीं कहेगा हमें शांति चाहिए, संपूर्ण शांति है वहां। और बहुत गहरी बात बाबा ने कही, मैं तुम्हें इतना भरपूर कर देता हूँ कि कोई भी देवता भगवान से मांगता नहीं कि हमें ये दे दो, वो दे दो, दुआएं दे दो। आजकल तो कितनी दुआएं मांगते हैं, पोप भी आता है दुआएं करो, और धर्मों में भी दुआएं करो, लेकिन मैं तुम्हें आकर इतना माला माल बनाता हूँ कि तुम्हें कुछ भी मांगने की जरूरत नहीं होती। लेकिन मेरे इस ज्ञान को समझने के लिए बुद्धि बहुत पवित्र चाहिए, इसलिए मैं तुम्हें पवित्र बनाता हूँ। जो बच्चे चलते चलते गिर जाते हैं उनका पद भ्रष्ट हो जाता है। मैं तुम्हें अच्छे कर्म करना सिखा रहा हूँ। जितना तुम अच्छा कर्म करोगे उतना ही सतयुग में उच्च पद पाओगे। कर्म अच्छे नहीं होंगे तो पद बहुत ढीला हो जाएगा। तुम्हें श्रेष्ठ कर्म करने हैं। ज्ञान से, योग बल से तुम श्रेष्ठ कर्म करना सीख रहे हो। तुम मेरे से योग लगाकर बहुत ताकत पाते हो। इतनी ताकत कि दो युग तक सुखी रहते हो। तुम्हारे अंदर सुख की ताकत रहती है, वो ताकत दो युग में समाप्त होती है। सन्यासियों में भी ताकत थी पहले, उनमें शांति की ताकत थी, इसलिए जंगलों में जाकर रहते थे। अब तो ताकत खत्म हो गई तो शहरों में आ गए, बड़े-बड़े मकान बनाकर रहने लगे। लेकिन सन्यासी बहुत पवित्र होते थे, बहुत ताकत थी। तब पवित्र थे तो कहते थे हम सृष्टि के आदि मध्य अंत को नहीं जानते। अब तमो प्रधान बन गए तो कहते हैं शिव वो हैं, मैं ही शिव हूँ। भला क्या अंतर रहा उन राक्षसों में जो अपने को भगवान कहते थे और इनमें? ये गलत मान्यताएं हो गई। तो बाबा कह रहे हैं मैं आकर दैवी संप्रदाय की स्थापना करता हूँ, अभी कर रहा हूँ। तुम्हारी ये संप्रदाय दैवी संप्रदाय नहीं है, तुम्हारी कहेंगे ब्राह्मण संप्रदाय। सूर्यवंशी और चंद्रवंशी की स्थापना करता हूँ। जो जितना मेहनत करते हैं, योग में रहते हैं, वो सूर्यवंशी बन जाते हैं, बाकी चंद्रवंशी बन जाते हैं। मैं तो तुम्हें राजयोग सिखा रहा हूँ, राजाओं का राजा बनाने के लिए। अभी ये तुम्हारे हाथ में है, तुम राजाओं का राजा बनो या प्रजा बनो या साहूकार बनो। अब तुम्हें राजा बनना है तो प्रजा भी अवश्य बनानी पड़ेगी। तो बाबा उमंग दिला रहे, पढ़ाई की, योग की मेहनत करो। योग बच्चों का बार बार टूट जाता है, इसमें ही मेहनत है। और दूसरी बहुत गुह्य बात है, राज भरी बात है। कई लोग समझने लगे थे कि श्री कृष्ण ने कहीं ना कहीं जन्म ले लिया है। बाबा उसका उत्तर दे रहे हैं, श्री कृष्ण जो संपूर्ण रूप से पवित्र है, जो आत्माएं यहाँ संगम युग पर राधा और कृष्ण की संपूर्ण कर्मातीत बनी, श्रेष्ठ योगी बने, वो तब ही जन्म लेते हैं जब यहाँ कोई भी तमो प्रधान पाप आत्मा नहीं रहती। अब तो पापियों की दुनिया है, अब श्री कृष्ण भला कहाँ जन्म लेगा। तब से सतयुग प्रारंभ होता है, नवयुग प्रारंभ हो जाता है। उनके माँ बाप, अब दूसरा राज बता रहे हैं कि उनके माँ बाप की महिमा क्यों कम है। श्री कृष्ण और राधा की महिमा है, उनके माँ बाप की बस नाम है, लेकिन बहुत महिमा नहीं, क्योंकि उन्होंने बहुत तेज पुरुषार्थ नहीं किया है। और दूसरी बात, उनका जन्म योग बल से नहीं होता, क्योंकि उनके जो माँ बाप होते हैं, श्री कृष्ण के माता पिता के माता पिता, वो तो कलयुग के होते हैं, तो उनके पास योग की बात नहीं, तो इनके माँ बाप का जन्म योग बल से नहीं होता है, भोग बल से ही होता है, इसलिए उनकी उतनी महिमा नहीं गाई जाती है। श्री कृष्ण ही नंबर वन है। बहुत गुह्य राज बताया, श्री कृष्ण का ही पहला जन्म योग बल से होता है, यानी वहाँ शुरुआत है योग बल की। उसके बाद सभी देवताओं का आगमन होता है और ये सृष्टि आगे बढ़ती जाती है। बाबा कह रहे तब तक अदले बदली होती जाएगी, क्योंकि यहाँ ब्राह्मणों में से भी बहुत सारी आत्माएं शरीर छोड़ती हैं, पुनर्जन्म लेती हैं, तो उनका भी जन्म कोई योग बल से तो नहीं होता है, लेकिन फिर सब आत्माएं वापस चली जाएंगी, थोड़े यहाँ रहेंगे।
थोड़े रहेंगे वो सतयुग का निर्माण करेंगे, फिजिकल निर्माण। तो बाबा ये बहुत अच्छे रहस्य बता रहे हैं, मैं तुम सबको घर ले जाने भी आया हूँ और दैवी संप्रदाय की स्थापना भी कर रहा हूँ। तुम्हें अच्छे कर्म करने हैं इस समय, आत्माभिमानी बनना है पूरी तरह। जो आत्माभिमानी बनेंगे वही विकारों को जीतेंगे, वही कर्मातीत बनेंगे और वही श्रेष्ठ पद प्राप्त करेंगे। इसलिए बाबा बार बार हमें अच्छे कर्म करने की प्रेरणा दे रहे हैं और ये प्रेरणा भी बार बार दे रहे हैं कि तुम्हें अपने योग बल को बहुत बढ़ाना है, क्योंकि आने वाला समय परिवर्तन का होगा, सबको साक्षात्कार भी बहुत होंगे और ये दुनिया बदलेगी। मैं आया ही हूँ दुनिया को बदलने के लिए। वरदान है, तुम सभी जहान के नूर हो, तुम्हें दर्शनीय मूर्त बनना है, तब तुम सबको नजर से निहाल कर सकोगे। बड़ी गुह्य बात है कि नजर से निहाल होने वालों की लंबी क्यों लगेगी। तुम आत्माएं जो जहान के नूर हो, यानी जहान की आंखें हो, तुम्हारी दृष्टि पाने के लिए भीड़ आएगी। तुम्हें उन सबको नजर से निहाल करना होगा। ऐसा दर्शनीय मूर्त तुम्हें बनना है। अपनी दृष्टि को इतना पावन और योगयुक्त बनाना है ताकि तुम उन्हें नजर से निहाल कर सको। स्लोगन है, निर्मलता निर्माण स्थिति की निशानी है, इसलिए निर्मल बनो, निर्माण बनो और सफलता को पाओ। तो आज सारा दिन हम सभी को आत्मिक दृष्टि से देखने की प्रैक्टिस करेंगे और आत्माभिमानी होने का अभ्यास करेंगे। आत्मा के सारे गुणों का चिंतन करेंगे पांच बार कम से कम, और सबको आत्मा देखेंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.